हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक रूब्रिक डिस्कस करते हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग रूब्रिक है, डिल्यूजन ऑक्स राइडिंग। तो इसमें क्या होता है, डिल्यूजन है। सबसे पहला डिल्यूजन, ऑक्स मतलब बैल, राइडिंग मतलब सवारी करना। ठीक है, ऐसे ही कि जब आ, मतलब आपको ऐसा फील होता है कि मैं किसी बैल की सवारी कर रहा हूँ। अब बैल का मतलब है मंदबुद्धि, ठीक है। जैसे हम एक एग्जांपल देते हैं, ये बैल बुद्धि है या बैल है, दिमाग से बैल है ये, ठीक है, मतलब इसका खुद का दिमाग नहीं होता या दिमाग से पुअर होता है, ठीक है। तो अब ये रूब्रिक ऐसा क्यों है, डिल्यूजन ऑक्स राइडिंग, इसके कई सारे मीनिंग है। तो जैसे कि आप, आपको ऐसा फील होता है कि मैं इस तरीके के बैल में सवारी कर रहा हूँ जिसके पास कोई बुद्धि नहीं है, ठीक है, इंटेलिजेंसी कम है, तो आप ऐसे बैल की सवारी कर रहे हैं। अब ये पेशेंट कैसे बात करेगा आपसे? एक ये आप समझिए कि एक केस है हमारे पास, केस के थ्रू समझते हैं, ठीक है। तो केस में पेशेंट को क्या हो रहा है कि निमोनिया हो गया है या कोई बड़ी तकलीफ़ हो रही है, ठीक है, कुछ भी हो रहा है तकलीफ़। अब ये दो तीन चार दिन पेशेंट एडमिट है, लेकिन एडमिट होने के बाद इसको बिल्कुल भी रिलीफ नहीं आया, तो ये घर आ गया, ठीक है। घर आने के बाद ये पेशेंट को अब नहीं जाना वापस। घर वाले बोल रहे हैं कि आपकी तबीयत बिगड़ती चली जा रही है, लेकिन आप वापस मेडिसिन ले लो, ठीक है, उसी डॉक्टर के पास चले जाओ, आप वही दवाइयाँ ले लो और कोई चारा नहीं है। लेकिन ये पेशेंट क्या कहता है, मैं वही दवाइयाँ क्यों लूँ जिससे मेरे को कोई रिजल्ट नहीं आया, ठीक है, वो दवाइयाँ लेने से क्या फ़ायदा, मैं वही दवाइयाँ तीन दिन से खा रहा हूँ, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, तो मैं वही दवाइयाँ क्यों लूँ, मुझे नहीं लेना दवाई। तो आपके दिमाग में कई सारे रूब्रिक्स आएंगे, ठीक है। यहाँ पे आएगा refuse to take medicine, objective reasonable, ठीक है, बिजनेस टॉक्स आ जाएगा। तो ये बिजनेस टॉक्स नहीं है, क्योंकि पेशेंट ये बोलता कि मुझे उस दवाई से कोई फ़ायदा नहीं है, पैसा भी जा रहा है और फ़ायदा नहीं है, तो मैं क्यों लूँ। इवन इस सिचुएशन में पेशेंट की पेशेंट की हालत ख़राब है, ठीक है, उसको मेडिसिन लेनी चाहिए, तो भी refuse to take medicine, patient वो मतलब एक रिएक्शन है, रिफ्यूज़ टू टेक मेडिसिन, लेकिन वो क्यों नहीं लेना चाह रहा है। अब ऑब्जेक्टिव रीजनेबल आ गया कि मैंने ऑलरेडी मेडिसिन ली, पर मैंने ये मेडिसिन मैं क्यों खाऊं। तो ये सारे रूब्रिक आपस में चिपके हुए हैं, ठीक है, सिचुएशन के हिसाब से। लेकिन अब आप ये समझिए कि वो पेशेंट डिल्यूजन ऑक्स राइडिंग में है, मतलब ऑलरेडी वो ऐसे बैल के ऊपर बैठ चुका है। ऑक्स का मतलब आप ऐसे समझिए कि ऑक्स का मतलब बैल, और वो आप यहाँ से समझिए कोल्हू का बैल जो होता है, कोल्हू का बैल क्या ऐसे ऐसे सर्किल में चक्कर लगाता रहता लगाता रहता है, ठीक है। अब इवन पीछे से धक्का मारने वाला कोई नहीं भी है तो भी वो अपना सर्किल चलता रहता, वो चलता रहता है, चलता रहता, धीरे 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 चलता रहता है।
ठीक है, इवन आप उसे रस्सी से भी छोड़ देंगे तो वो कहो वैसे ही घूमता रहे, वैसे ही घूमता रहे। ठीक है, तो ये खुद का दिमाग नहीं है, ये उसको वो वैसी ट्रेनिंग मिलेगी कि वो ऐसे घूमता रहेगा, घूमता रहेगा। तो ये, ये है ऑक्स। ठीक है, अब यहाँ इस पेशेंट के लिए वो मेडिसिन ऑक्स है जिससे कोई बेनिफिट नहीं है, मतलब चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, ठीक है, और घूम फिर के वहीं, तो क्या बेनिफिट उसका? कोई बेनिफिट नहीं। तो ऐसे ही है एलोपैथी मेडिसिन को ये पेशेंट ऑक्स राइडिंग कर ली है, ये मेडिसिन, ये पेशेंट ने ऑक्स राइडिंग कर लिया है, मतलब जिससे कोई बेनिफिट नहीं हुआ, ये उसी के ऊपर बैठ चुकी है, तो अब वापस क्यों बैठे? मतलब डिल्यूजन ऑक्स राइडिंग ऑलरेडी इसने राइडिंग कर ली है, मतलब ये आप समझिए कि इसने राइडिंग कर चुकी है या कर रही है, ठीक है, जिससे कोई बेनिफिट नहीं हुआ। तो इसने एक पेशेंट ने क्या कहा, मैंने तीन चार साल, तीन चार बार, तीन चार दिन से मैं एडमिट हूँ, कोई रिजल्ट नहीं आ रहा है उस दवाई से, तो मैं वापस वही दवाइयाँ क्यों लूँ जाके, ठीक है। मतलब ये है डिल्यूजन ऑक्स राइडिंग उसका, कि वो ऑलरेडी ऐसे बैल पर बैठ चुकी है जिससे कोई बेनिफिट नहीं हुआ, तो मैं क्यों बैठूँ उसी में, ठीक है। अब आप देखिए कई बार क्या होता है कि जैसे कि एक और एग्जांपल है इसका, ये आ, मेरा एक फार्मासिस्ट है homoeopathy का, उसका असिस्टेंट है ये। तो मैं कभी भी जाऊंगा, मैंने कहूँगा कि भाई साहब ये मेडिसिन आप जल्दी दे दो, जल्दी निकाल के दे दो, तो ये क्या करेगा, कुछ नहीं, सिंपल आ, उसका जो रवैया है धीरे धीरे चल के जाना, धीरे धीरे। मैंने कहा कि जल्दी है भाई साहब, मेरे को पेशेंट बैठा है, तो लेकिन वो उसका रिएक्शन वही रहेगा, धीरे धीरे चल के जाना, सीढ़ियों से चढ़ना, फिर धीरे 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 उतर के आना। ऐसा लगता है कि मैं ही चला जाऊं और वो सीढ़ियों से जल्दी से मेडिसिन निकाल के ले आऊं और इसको पे करूं और मैं निकलूं, ठीक है। लेकिन आपको क्या फील आएगा उस टाइम पे, आप ऐसे मतलब वो जो इंसान है वो ऑक्स है और आप उसकी सवारी कर रहे हैं, आप उस पर बैठे हुए हैं, आपका उसके बगैर आप बैठे हुए हैं और आपका उसके बगैर काम भी नहीं बन सकता, ठीक है, और आप उसे छोड़ भी नहीं सकते, ठीक है, तो आप उसके ऊपर बैठे हुए हैं। तो ये है, आप फिर आपको ये फील आएगा I am riding in a ox, तो ये है डिल्यूजन ऑक्स राइडिंग। तब आपके लिए रूब्रिक हो जाएगा delusion ox riding as if, जैसा हम कोल्हू के बैल के ऊपर बैठ के जा रहे हों, तो कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि घूम फिर के अब वहीं आना है, कोई डेस्टिनेशन नहीं है, ठीक है। तो इस पेशेंट के लिए भी वो जो मेडिसिन थी ऑक्स राइडिंग की तरह थी, जिसको वापस लेने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है, तो ये कहीं पे भी हो सकता है। कई बार आपको ऐसा लगेगा कि ऑटो, आप आ, आपने ऑटो पकड़ा, नौ नौ बजे का ट्रेन है, लेकिन साढ़े आठ बजे आपने पकड़ा, आप आधे पंद्रह बीस मिनट में पहुंच जाएंगे, पच्चीस मिनट में पहुंच जाएंगे। लेकिन ये जो आपका ऑटो वाला है ये इतना स्लो है कि आप थोड़ा लेट हो रहे हैं और जल्दी बोलेंगे, लेकिन ये अपने ही हिसाब से चलेगा, वो धीरे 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 अपना ऑटो ले जाएगा। इसका मतलब वो जो ऑटो वाला है वो ऑटो है, वो ऑक्स है आपके लिए और आप उसकी सवारी कर रहे हैं। तो ये है डिल्यूजन ऑक्स राइडिंग। तो पेशेंट की लैंग्वेज में भी आपने समझा कि उसको medicine medicine for him is an ox, वो बैल है मेडिसिन, जिसके, जिसने कोई, जिसके पास खुद का कोई दिमाग नहीं है, वो दवाई कोई फ़ायदा देने वाली नहीं है, घूम फिर के वही रिजल्ट देने वाली है जो, जो, जो उसने पहले दिया है। मतलब उसने कोई आराम नहीं दिया इस पेशेंट को, ठीक है, इसलिए उसके लिए अब ये इसी, उसी, उसी बैल पे बैठना फालतू है, ठीक है। तो ये है delusion ox riding as if. Thank you, thanks for watching.